Hello and welcome back to my channel that is stay classy N S. I hope आप सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। आज मैं आपके साथ एक makeup look शेयर करने वाली हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है और मैंने यहाँ पे कुछ नए प्रोडक्ट्स यूज़ किए तो उसका रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो बिना कुछ देरी के चलो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने स्किन को प्रेप कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने स्किन को प्रेप करने के लिए यूज़ किया है टोनर। टोनर में आप रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हो या फिर जो भी आप यूज़ करते हो डेली बेसिस पे वो यूज़ कर सकते हो। सेकंड मैंने यूज़ किया है मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र में मैंने यूज़ किया है Mamaearth oil free moisturiser. Lip को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैंने वादी लिप बाम यूज़ किया है। देन हम अप्लाई करेंगे प्राइमर। प्राइमर की जगह पे आप एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने Nykaa prep me up primer use किया है। फाउंडेशन के लिए मैंने यूज़ किया है L'Oreal Paris 24 hour matte cover in the shade of 105.5 gold sand. इसमें ऑलरेडी एस पी एफ 16 है, इसीलिए मैंने यहाँ पे सनस्क्रीन यूज़ नहीं किया है। और ये मैंने फ़र्स्ट टाइम यूज़ किया है। I really love this application, बहुत इजीली ब्लेंड होता है। I think ये मेरे शेड से एक शेड ज़्यादा है, तो आप अपने शेड के हिसाब से ये यूज़ कर सकते हो। अच्छे से हमें ब्लेंड करना है ब्यूटी ब्लेंडर के साथ या फिर आप ब्रश के हेल्प से भी इसको अच्छे से ब्लेंड कर सकते हो। बहुत ही इजी फॉर्मूला है, अच्छे से ब्लेंड होता है। कंसीलर के मैंने यहाँ पे यूज़ किया है Blue Heaven liquid concealer flawless. तो ये भी फुल कवरेज वाला है in the shade of honey जी थ्री ज़ीरो वन। ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये अपने शेड के हिसाब से आप परचेज़ कर सकते हो। मैंने एक शेड लाइट लिया है और यहाँ पे ये फाउंडेशन के साथ ही अच्छे से ब्लेंड हो गया है। फेस को सेट करने के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है फेसेस कैनेडा कॉम्पैक्ट पाउडर। अच्छे से हम अपना बेस सेट कर लेंगे और कॉम्पैक्ट पाउडर के हेल्प से, और उसके बाद हम जाएंगे आई मेकअप के लिए। तो आई मेकअप के लिए मैंने यहाँ पे Swiss Beauty ultimate eye shadow palette zero seven इसका शेड है। इसमें ज़्यादातर शिमरी आई शेडोज़ आपको मिल जाएंगे, सिर्फ एक ही मैट मिलता है, वो है ब्राउन कलर। तो मैंने यहाँ पे ब्लू कलर पिक किया है और अच्छे से हम उसको पूरे आईलिड पे ब्लेंड करेंगे। सेकेंड आई शेडो मैंने उसी पैलेट से लिया है जो कि है ब्लैक। अच्छे से हम आउटर वी पे अच्छे से ब्लेंड करेंगे। थोड़ा सा गोल्डन टच देने के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है ग्लिटर आई शेडो। ये है इनसाइट मेकअप इसेंशियल। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा एप्लीकेशन है इसका, मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। ये भी मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया है। ये मैंने हाफ आईलिड पे इसको अच्छे से अप्लाई किया है और अपने फिंगर के हेल्प से थोड़ा सा ब्लेंड किया है ताकि जो एक अच्छा सा लुक क्रिएट हो। उसके बाद हम अच्छे से इसको अगेन ब्लू कलर के आई शेडो से ब्लेंड करेंगे ताकि कोई भी हार्श लाइंस ना दिखे। लाइनर के लिए मैंने यूज़ किया Faces Canada ink eyeliner. ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, इससे आप थिन थिक जैसा आप चाहिए वैसा आप इससे लाइनर क्रिएट कर सकते हो। मैंने थोड़ा सा बोल्ड आईलाइनर यहाँ पे लगाया है, आप अपने हिसाब से आईलाइनर थिन थिक अप्लाई कर सकते हो। काजल के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है एन वाई बे काजल। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, अफोर्डेबल काजल है। मस्कारा में मैंने यूज़ किया है Maybelline New York hyper curl mascara, waterproof mascara है ये। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से मस्कारा अप्लाई किया है। आईब्रो फिल करने के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है Miss Claire आईब्रो पेंसिल, ये ब्राउन कलर की है। और थोड़ा सा कॉन्टोरिंग करने के लिए मैंने सेम आई शेडो पैलेट लिया है, उसमें से मैंने ब्राउन कलर पिक किया है। फेस को स्लिम दिखाने के लिए हम कॉन्टोरिंग करेंगे। तो नोज़ को मैंने कॉन्टोर कर लिया है, मैं यहाँ पे थोड़ा सा चिक बोन को कॉन्टोरिंग कर लूँगी। देन हम जॉ लाइन और चिन एरिया पे भी थोड़ा सा कॉन्टोरिंग कर लेंगे। फैट घटाने का बहुत आसान तरीका है ये कॉन्टोरिंग करना। तो हमने यहाँ पे अच्छे से फेस कॉन्टोर कर लिया है। आई होप आपको दिख रहा होगा मेरा फेस का जितना भी फैट था वो चला गया है। अगर नहीं भी गया है तो मैनेज कर लेना। <laughs> जोक्स the part, थोड़ा सा अच्छे से ब्लेंड करेंगे ताकि कोई भी हार्श लाइंस ना दिखे, अच्छे से ब्लेंड करना। उसके बाद बारी आती है ब्लश की। तो ब्लश के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है Miss Claire 22 शेड है ये, पीची कोरल इसका शेड है। पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है, मैंने इसको फर्स्ट टाइम ट्राई किया है और मुझे सच में काफ़ी अच्छा लगा है प्रोडक्ट और अफोर्डेबल रेंज में भी मुझे मिला है। तो हम अच्छे से इसको ब्लेंड करेंगे, थोड़ा सा चिन, नोज़ एंड चिक्स पे हाईलाइट करने के लिए ब्लश काफ़ी अच्छा है, आप ट्राई ज़रूर। हाइलाइटर में मैंने यूज़ किया है Swiss Beauty Fusion highlighter in the shade of zero one. ये काफ़ी अच्छा है, काफ़ी पिगमेंटेड है और जैसे कि आप देख रहे हो ये जस्ट वन अप्लाई में ही आपको बहुत अच्छा खासा पिगमेंटेशन दे रहा है और काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में आपको मिल जाता है। डेफिनेटली आप इसको एक ट्राई ज़रूर दे सकते हो। यहाँ पे मैंने पर्पल मिनी लिपस्टिक ट्राई किया है in the shade of sixteen my first concert night. ये काफ़ी अच्छी लिपस्टिक लगी है मुझे, मैट लिपस्टिक शेड है ये और काफ़ी अच्छी है, तो आप एक ज़रूर ट्राई दे सकते हो। और मेकअप सेट करने के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है Swiss Beauty मेकअप फिक्सर। अच्छे से हम इसको सेट कर लेंगे और यहाँ पे हमारा makeup look फिनिश होता है और ये है मेरा फाइनल आउटलुक।
I hope ये लुक आपको अच्छा लगा हो। ज्वेलरी जितनी भी मैंने यहाँ पे यूज़ की है वो सारी लोकल मार्केट से ख़रीदी हुई है, इसके लिंक्स मेरे पास बिल्कुल नहीं है। जितने भी मैंने यहाँ पे मेकअप प्रोडक्ट यूज़ किए उसके सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप चेकआउट कर सकते हो। I hope ये Makeup look आपको अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब।